कल दो राज्यों की मदगणना होगी और जैसा के फीडबैक मिला है आप सबने देखा होगा और विक्ति के दूरूप से मैं मानता हूं कि एक बहुत अच्छे बहुमत के साथ हार्याना में हम लोग सरगाव बिनाने जा रहे हैं बीजेपी ने बहुत कोशिश करी जम कश्मीर के अंदर तरहें तरहें की सियासी चालें चली हैं लेकिन वहाँ पर भी मुझे लगता है कि सब्सक्राइब कर पीछे कुछ परदे के सामने बहुत सारे सियासी खेल खेले गए लेकिन वहाँ के लोगों ने दस साल बात जो चुन बनाएंगे यह जो चुनाव हुए हैं दोनों जगे यह बदलाव के चुनाव हैं जमो कश्मीर में गवर्ने साब के माद्यम से ही केंज सरकार और बीजेपी अपना शासन चला रहे थे लोगों ने बदलाव को वोट दिया है अच्छे परदान हुआ है और मुझे लगता है कि हम लोग दोनों स्टेट्स में अच्छा सरकार बनाने में अपनी हम कर पाएंगे और जहां तक कौन नित्य तो करेगा उसका चुनाव प्रक्रिया है हमारी पार्टी में कि विदायक दल की मीटिंग होती है अब जवज दिली से जाते हैं अपनी रिपोर्ट पार्टी अद करती है अभी जहरकंड और महाराष्ट्र के चुनाव होने बाकी हैं उम्मीद करते हैं कि उनके साथ ही जो साथ चेविदानसमा हमारी हैं और दस उत्तर प्रदेश में हैं कई लोकसभा सीट खाली पड़ी है तो बहुत जल चुनाव होंगे लेकिन राजस्तान के अंदर जो तो डिलिवरी कैसे होगी आज एक साल हुआ नहीं सरकार को और अपना अकबाल सरकार ने खो दिया है अपनी वश्वस्नीता खो दी है और अब गाव में जाईएगा सारे विकास के हम ठप पड़े हैं ना धन्राशी आ रही है ना अधिकारियों में कोई सरकार का कोई डर लेकिन अभी तक जो अपने सरकार का कारगाल देखा है वो बहुत ही निराशा जनक है मैं तो जितनी बार भी लोगों से कह सकता हूं मैं कहता हूं कि सरकार को सरफ भाशन नहीं देना चाहिए ठोस कारवाई करनी चाहिए जो लोग कानून तोड़ते हैं चाहिए वो शराब माफिया है बजरी माफिया उन पर इसकारवाई करनी चाहिए और कोई वेक्ति भी हो किसी विचारदारा का हो किसी दल का हो किसी नितस जुड़ा हो अधिगारी हो अगर कारवाई नहीं करेंगे तो इस पकार लगातारी इस पकार के घटना बढ़ती रहेंगे इतने लोग मारे जा रहे हैं और धडले से चूरियां हो रही है सरकार नियंद्रण नहीं कर पा रही है क्योंकि लोन ओर कॉलाप्स हो चुका है अब बच्चियों के साथ सोशन हो बलातकार हो, दुशकर्म हो बलेतों आदिवासिक के साथ जो हो रहा हम देख रहे है और बजरी माफियत था हाभी हो चुका है कि लोगों की सरयाम लोग लूट पार्ट मचा रहे हैं लोगों की जाने जा रही है सरकार हाथ जा रखके बठी होगी है अज हर बर्क परिश है इंदोस्तान में मद्यमवर को, किसानवर को, छात्रो, नौजवान हो, किसानो और खासकर हमारे आदिवासी दलिद भाईवेन सब के मन में जहन है एक भविश में क्या होगा शिक्षित लोग बेरुजगार हैं कोई सरकार समादा नून नहीं पा रही है आज भी वह एक घिसे-पिटे भाशन बार-बार वीजेपी की नेता दे रहे हैं और मैंने तो देखा है कि जब हर्याने के चुनाव थे तो भाजपा के बड़े नेताओं ने वहां से अपने हाथ खींच लिया जब उनको लगा कि यहां चुनाव नहीं जीतेंगे तो अपने हाथ खींच लिया नहीं वह भी असलेतों समझ रहे हैं और इन चुनावों के बाद जैसा राहूल जी आलड़ी कह चुके हैं कल महराश्टर में थे हमारी पार्टी की पूरी तयारी है और हमारा गड़बंदन मजबूत सरकार महराश्टर में बनाएगा मैंने खुदी कहाना आपको कि एक साल से कम समय हुआ नहीं है और सरकार में मल्टिपल पावर सेंटर बन चुके हैं संग्टन सरकार में कोई ताल्मेल नहीं है सरकार का इकबाल नहीं है डिलिवरी हो नहीं रही वादे पूरे करना छोड़ो जो काम हम चालू कर गए थे उन कामों को पूरा नहीं कर पा रहे हैं धन्राश यावंटिन नहीं हो पा रही है स्कीम्स पूरी नहीं हो पा रही हैं निर्वान काम ठप पड़े हैं बिजली पानी के हालात हम लोग बेख चुके हैं तो सरकार जब बनती है तो जन्ता की वोट से बनती है आप उनकी उमीदों को पुरा नहीं कर पाएं और लगातार सेल्फ गोल करते रहें जन्ता कब तक बरदास्ट करेगी